Hello and welcome back to my channel. Friends, आज मैं आलू का बहुत ही चटपटा, कुरकुरा और मज़ेदार सा नाश्ता बनाने वाली हूँ, जो कि बच्चों तो क्या बड़ों को भी बहुत ही पसंद आने वाला है। और ये जो नाश्ते की रेसिपी है बहुत ही आसान है, आप इसे इवनिंग के स्नैक्स में भी बना सकते हैं। और अगर आज का ये वीडियो मेरा आपको पसंद आता है तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसे शेयर करिएगा और मेरे चैनल से अगर पहली बार जुड़े हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो चलिए फिर देर ना करते हुए इसे शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले हम एक मसाला तैयार करेंगे। मसाले के लिए मैंने मिक्सी का छोटा वाला जार लिया है। इसमें एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार से पाँच कली लहसुन की और दो से तीन तीखा जैसा आप खाते हैं उस हिसाब से हरी मिर्च ले लेंगे और फिर इसे सूखा ही हम मोटा दरदरा पीस लेंगे। इस तरीके से हमें पीसना है। इसमें मैंने पानी नहीं डाला है और इसी तरीके से बिना पानी के आप इसे पीस लेंगे और फिर अब हम इसे साइड में रख देते हैं। और अब गैस पर मैंने कढ़ाई रख दी है गर्म होने के लिए। इसमें मैं एक टेबल स्पून ऑयल डाल रही हूँ और जैसे ही ऑयल हमारा गर्म हो जाएगा हम एक चम्मच, छोटा चम्मच मैं इसमें जीरा डाल देती हूँ और जीरा जब हमारा तड़कने लगेगा तब हम इसमें जो मसाला मैंने पीसा था उस मसाले को हम डाल देते हैं और फिर इसे हम धीमी आंच पर थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। और ये लहसुन और अदरक जो मसाला है ये भुन जाने के बाद हम इसमें एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसे मैंने बारीक काट कर रखा हुआ है इसे डाल देंगे और फिर इसे हम इसका कलर चेंज होने तक मीडियम टू हाई फ्लेम पर इसे हम भून लेंगे। और अब ये प्याज भी हमारी भुन गई है, इसका कलर चेंज हो गया है। तब हम इसमें कुछ मसाले डालेंगे। यहाँ पर मैं एक टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून में जीरा पाउडर और गरम मसाला पाउडर मिक्स करके डाल रही हूँ। एक चौथाई टीस्पून ये हमारा हल्दी पाउडर और आधा टीस्पून मैंने यहाँ पर लाल मिर्च का पाउडर डाला है। और अब इन मसालों को गैस की फ्लेम स्लो करके हम इसे भून लेंगे। इन मसालों को भूनने के लिए आप ये ध्यान रखिएगा कि गैस की फ्लेम हमारी स्लो ही होनी चाहिए, क्योंकि मसालों में मॉइस्चर नहीं है, ये सूखे मसाले मैंने इसमें डाले हैं। और अब इसके भुन जाने के बाद यहाँ पर मैंने चार बड़े साइज़ के आलू, जिसे कि मैंने उबाल कर छील कर मैश कर लिया है, इसे डाल देते हैं। और अब ये आलू को हम मसाले में डालकर इसे मिक्स कर देते हैं। सबसे पहले मैं इनसे मिक्स कर लेती हूँ, नहीं तो जो नीचे हमारे जो मसाले हैं वो हमारे लगने लगेंगे। आलू को मसाले में मिक्स कर लेने के बाद मैं इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल दे रही हूँ।
और इसके साथ ही मैं यहाँ पर एक टीस्पून अमचूर पाउडर डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो आप इसमें चाट मसाला भी डाल सकते हैं। और अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे हम अच्छे से और इन आलूओं को हम पाँच मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए भून लेंगे। जब हम इसे थोड़ी देर तक भूनते हैं तो आलू का जो फ्लेवर है, वो मसालों का जो फ्लेवर है, वो आलू में आ जाता है और ये आलू हमारे बहुत सौंधे सौंधे, बहुत ही अच्छे, टेस्टी और फ्लेवरफुल हो जाते हैं। और सबसे लास्ट में हम इसमें बारीक कटी हुई धनिया डाल देंगे और फिर से इसको चलाते हुए थोड़ा सा भून लेंगे एक मिनट के लिए और फिर हम एक मिनट के बाद गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने के लिए रख देंगे। और अब मैंने यहाँ पर एक मिक्सर ग्राइंडर जार लिया है और जिसमें कि मैं एक कटोरी से थोड़ा सा कम इसमें सूजी डाल रही हूँ और उसके अलावा वन फोर्थ कटोरी मैं इसमें पोहा डाल रही हूँ और उसके बाद इन दोनों चीज़ों को हम ड्राई ऐसे ही ग्राइंड कर लेंगे। यानी कि हमें इसका पाउडर बनाना है। सूजी हमारी मोटी वाली थी और पोहा भी हमें पीसना था, तो इस तरीके से मैंने इसे पीस लिया है। और अब इसी जार में मैं वन फोर्थ कप इसमें दही डाल रही हूँ और इसके साथ ही साथ यहाँ पर वन फोर्थ कप मैं इसमें पानी भी डाल दे रही हूँ और इन दोनों चीज़ों को डालकर हम इसे एक बार फिर से ग्राइंड कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। और फिर इस पेस्ट को हम एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं इस तरीके से। जार में थोड़ा सा पानी डालकर खंगाल कर मैं उसे भी इसमें ले लेती हूँ, क्योंकि ये हमारा जो बैटर है ये अभी थोड़ा सा थिक है। और अब स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और इसके बाद एक टीस्पून या फिर आधा टीस्पून मैंने यहाँ पर जैसा भी आपको तीखा खाना हो उतना मैंने यहाँ पर मोटी कुटी हुई मिर्च और एक टीस्पून मैं यहाँ पर साबुत जीरा डाल रही हूँ और इन सारी चीज़ों को डालकर हम इसे मिक्स कर देंगे। अभी ये जो मैंने बैटर बनाया हुआ है ये थोड़ा सा मुझे थिक लग रहा है, तो मैं इसमें चार से पाँच चम्मच इसमें पानी और डाल दे रही हूँ ताकि ये थोड़ा सा पतला हो जाए। लेकिन आप जैसे स्लरी बनाते हो उतना पतला इसे नहीं रहना है। ये इसको मैं स्लरी की तरह ही यूज़ करूँगी, लेकिन इसकी जो थिकनेस है ये थोड़ी सी गाढ़ी ही रहेगी, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं। और अब मैं इसे साइड में रख देती हूँ और तब तक ये आलू भी हमारे ठंडे हो चुके हैं। तो अब हम इसमें एक छोटे बॉल की साइज़ का आलू का लेंगे और अपने दोनों हाथों से इस तरीके से दबाते हुए इसे Tikki के नुमा शेप दे देंगे। इसी तरीके से हम अपने सारे कटलेट को रेडी कर लेंगे। यहाँ पर सारे कटलेट हमने रेडी कर लिए हैं और अब बारी आती है शैलो फ्राई करने की। तो हमने यहाँ पर एक पैन में ऑयल डालकर गर्म होने के लिए रख दिया है। ऑयल हमारा अच्छा गर्म होना चाहिए। इस समय गैस की फ्लेम हमारी हाई है। और अब ये जो मैंने स्लरी बनाई है इसमें हम एक एक Tikki को डिप करेंगे। जैसा कि आप कोटिंग करते हैं कॉर्नफ्लोर की, उस तरीके से पतला नहीं है, ये काफ़ी थिक है। ऐसा ही हमें कोटिंग करना था फ्रेंड्स। इस तरीके से हम Tikki को इसमें डिप करके एक एक करके टिक्कियों को पैन में डाल देते हैं।
और अब इसे पैन में डालने के बाद हम गैस की फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसे जब तक हम नहीं छेड़ेंगे जब तक कि ये नीचे की साइड में गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये जो हमारी कोटिंग है फ्रेंड्स, स्पेशल कोटिंग जो हमारी है, इससे हमारी जो Tikki है, कटलेट है, ये बहुत ही क्रिस्प बनता है। और जो ये आलू अंदर मैंने स्टफिंग में भरी हुई है, वो आलू मसालों में थोड़ी देर तक भूनने की वजह से वो बहुत ही सोंधी सोंधी हो जाती है, बहुत ही इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो अब हम इसको दोनों साइड से क्रिस्प होने तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे और जब ये दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तब हम इसे निकाल लेते हैं और फिर अपनी बाकी की जो टिक्कियाँ हैं उसे भी इसी तरीके से डिप करके हम मीडियम फ्लेम पर फ्राई करके निकाल लेंगे और उसके बाद गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, देखा आपने कि ये Tikki हमारी जो कटलेट है कितना अच्छा बना है। आपको एक कटलेट मैं तोड़कर भी दिखा देती हूँ कि अंदर से कितना फ्लेवरफुल, मसालेदार और बाहर से कितना क्रिस्प है। आप इसको एक बार फ्रेंड्स ज़रूर ट्राई करिएगा, डेफिनेटली आपको सबको पसंद आएगा। छोटे बड़े सभी को ये बहुत पसंद आने वाला नाश्ता है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी आपको मेरी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तो टिल then bye bye.